नमस्कार आप सब का बहुत बहुत धन्यवाद ऐसा स्वागत के आपने हमारा यात्रा का फुरा दम आपने यात्रा में डाल दिया एक साल पहले हमने यात्रा शुरू की कन्या कुमारी से कश्मीर तक क्यूंकि क्यूंकि देश में बीजेपी के लोग एक धर्म को दूसरे धर्म से लड़ाने का काम कर रहे हैं और लोगों को धमकाने का डराने का काम कर रहे हैं नफरत फैलाने का काम कर रहे हैं मैं आप से पूछता हूँ अगर परिवार में लड़ाई होती है भाई भाई ठेड़ जाओ अगर परिवार में लड़ाई होती है एक भाई दूसरे भाई को मारता है तो परिवार मजबूत होता है कमजोर होता है कमजोर होता है तो अगर देश को कोई कमजोर करता है तो देश भक्त का काम क्या होता है देश को बचाना नफरत को मिटाना डर को मिटाना हिंसा को मिटाना यही लक्ष भारत चोड़ो यात्रा का था जो नफरत समाज में फैलाई जा रही है उसके सामने यात्रा ने 4000 किलोमेटर और सिर्फ मैंनी चला भाईयों और मैंनों लाकों लोग चले हैं मीडिया में पूरा ब्लैक आउट कर दिया था जैसे इस यात्रा को पूरा ब्लैक आउट कर दिया है मगर मगर देश के दिल के अंदर आत्मा के अंदर डियने के अंदर यात्रा का मेसेज गया महुपत का मेसेज गया नफरत के खिलाफ मेसेज गया और इससे देश मजबूत हुआ जैसे ऐसी भीड है में में चल रहा था भीड थी एक वियक्ति को मैंने देखा उदर से आने की कोशिश कर रहा था पुलिस वालों ने उसको मारा गायब हो गया फिर वो दूसरी साइट से आया फिर पुलिस वाले जो रूट को बनाते उन्होंने मारा उसको फिर गायब हो गया तीसरी बार मैंने मैं इसको यहां देखा फूलीस वालों को धकेल के अकेला 10-15 पूलीस वालों को जाता हूँ पिछली यात्रा में और कहता है सुनो सुनो सुनना सुनो मेरे सामने आके खड़ा हो जाता है ऐसे कहता है मैं जानता हूं तुम क्या कर रहे हो मैं जानता हूँ तुम क्या कर रहे हो मैंने का भाई इसको क्या हो गया मैंने इसको बुलाया मैंने का इधर आओ थोड़ा रिलैक्स करो फिर कहता है मुझे मैं जानता हूँ आप क्या कर रहे हो आप नफरत के बाजार में मोहबत की दुकान कोल रहे हो मतलब नारा हमने नहीं दिया नारा भीड के दिल में से निकला है और भीड और जंता समझ गई कि बारत जोड़ो यात्रा क्या करने की कोशिश कर रही है बारत को जोड़ने की कोशिश कर रही है अब पहली आतरा में से सवाल उठा और मैंने बहुत सारे लोगों से कहा पूछा देश में नफरत फैलरी है और मैंने पूछा क्यों फैलरी है इसका कारन क्या है और मैंने ये सवाल ہ՞जारों लोगों से पूछा होगा भाई नफरत फैलाई जा रही है हिंसा फैलाई जा रही है इसका कारण क्या है नहीं, वोड बैंक निये भाईयों, वेनों, आप गल्द फेहमे मैं मत रहूँ, वोड बैंक निये है और हिंदुस्तान की जंता ने ये मुझे बताया किसानों ने मजदूरों ने राहुल जी हिंसा और नफरत का कारण अन्याए है हिंदुस्तान के सब गरीब लोगों के साथ 24 घंटा इस देश में अन्याए होता है किसान के खिलाफ अन्याय होता है चोटे दुकांदार के खिलाफ अन्याय होता है युवाओं के खिलाफ अन्याय होता है सडकों पे माताओं बहनों के खिलाफ अन्याय होता है हिंसा का कारण, नफरत का कारण अन्याय है इसलिए हमने दूसरी भारत जोड़ो यात्रा में भारत जोड़ो न्याई यात्रा शब जोड़ दिया क्योंकि अब ये दूसरी यात्रा भारत को जोड़ने का काम कर रही है मगर ये दूसरी यात्रा अन्याई के खिलाफ लड़ रही है और नियाए को जनता के सामने लाने की कोशिश कर रही है अब मैं आपसे एक सवाल पूछना चाहता हूँ यहाँ पे शान्त हो जाएं थोड़ा यहाँ पे बहुत सारे लोग है यहाँ पे हिंदुस्तान में पिछडे लोगों की कितनी अबादी है कितनी अबादी है कितनी है पिछडों की 50% अबादी है ठीक है ठीक है गलितों की कितनी अबादी है 5% नहीं भाई 15% सब माइनॉरिटी को मिला दो सीख, मुसल्मान, क्रिस्चन, जेन सब को मिला दो इनके कितनी अबादी है 15% आदिवासियों के अबादी कितनी है 8% 50 और 15 कितना होता है 65 और 15 कितना होता है 80 और 8 कितना होता है 88 ना ठीक है तो इन सब को मिलाओ तो 88% इनकी अबादी है कक्रिबन 90% ठीक है अब मैं आपसे पूछना चाहता हो हिंदुस्तान के सबसे 200 बड़ी कंपनियों की मालिकों की लिस्ट निकालो ठीक है अब मैं से 90% के कितने मालिक बताओ कितने एक भी नहीं छोड़ो शायद आप लोग 90% लोग कहते हैं भाईया हम हिंदुस्तान की सबसे बड़ी कंपनियों के मालिक नहीं बनना चाहते तो फिर मैं आप से पूछूँगा ठीक है मालिक नहीं बनना चाहते मालिक बनने का दम नहीं है तो फिर मैनेजमेंट में आपके लोग कितने हैं जीरो तो प्राइवेट कंपनियों सबसे बड़ी प्राइवेट कंपनियों में आपका एक आदमी मालिक नहीं आपके senior management में एक बंदा नहीं ठीक है? अब आप कहो, पता नहीं कि शायद कहो कि भाईया 90% को private company में कुछ नहीं चाहिए ठीक है फिर मैं आपसे बूचता हूँ ये media वाले जो घूम रहे हैं media वाली company जो है सबसे बड़ी company हैं इन में से 90% के मालिक कितने? कितने? zero ठीक है? बड़े बड़े reporter के नाम देखो ये सब के नाम list निकालो इस में से 90% के कितने? कितने? zero ठीक है आप कहोगे भाईया हमें हिंदुस्तान की सबसे बड़ी company में भागीदारी नहीं चाहिए हमें मीडिया में भी भागीदारी नहीं चाहिए मैं कहता हूँ गल्थ है मगर शायद आप लोगों की दिल में यही है तो फिर मैं आप से पूचूँगा भाईया private hospital की list निकालो डॉक्टरों की list निकालो इसमें आपके कितने लोग कितने लोग जीरो फिर मैं कहूँगा भाईया पता नहीं क्या हो गया 90% ना private hospital चलाना चाहता है ना companyयों में भाग लेना भागीदारी चाहता है ना मीडिया में चाहता है फिर मैं कहूँगा ठीक है भाईया IAS में आपके कितने हिंदूस्तान के budget को 90 लोग चलाते है वो UP वाली list निकालो UP वाली ब्यूरोक्राट वाली हिंदूस्तान के budget को 90 लोग चलाते है मतलब पूरा गप्यसा 90 लोग बाढ़ते है आये सबसर है ठीक है अब मुझे बताओ हिंदुस्तान की सरकार के 90 सबसे बड़े आये सबसर में 90 परसेंट के कितने लोग तीनों बीसी एक दलेट एक आदिवासी एक दो माईनोरिटी के आप जानते हो कि आप में से 90 परसेंट में से बजट के कितनी भागी दारी है जानते हो 90% की कितनी भागी दे आ रही है 7% अब ये देखो UP की बात करता हूँ मैं हाकड़े निगालता हूँ UP के बजट को सुनो UP के बजट को 90% UP की 90% अबाजी UP के बजट को अब आपसर कंट्रोल करते हैं ठीक है बासर अब मैं आपसे पूछता हूँ इन अपसरों UP के बजट में UP के बजट में मैं आपको बताता हूँ भाईयो मैं बताता हूँ OBC के भागिदारी UP के बजट में कम से कम आपके भागिदारी चार परसेंट चार परसेंट ठीक है च्छे परसेंट अगर आप समझना चाहते हो कि नब्बे परसेंट लोग कहां काम करते हैं पिछडे माइनॉरिटी के लोग कहां काम करते हैं मैं आपको बताता हूँ इस देश में आपकी जगय मैं आपको बताता हूँ आप मन्रेगा की लिस्ट निकालो उसमें आपको सब पिछडे दिख जाएंगे सब दलित दिख जाएंगे सब आदिवासी दिख जाएंगे सब माइनॉरिटी दिख जाएंगे आप कॉंट्राक लेबर की लिस्ट निकालो शांदार बिल्कुल शांदार क्योंकि सच है सच शांदार होता है आप contract neighbor की list निकालो आप सफाई कारमचारियों की list निकालो आप contract neighbor की list निकालो उसको देखो उसमें आपको मिलेंगे दलित मिलेंगे, आदिवासी मिलेंगे minority मिलेंगे, पिछड़े मिलेंगे यह सचा ही है, हिंदुस्तान की बहुत-बहुत धन्यवाद क्योंकि मैं सच बोलता हूँ अच्छा, जेलों की list निकालो जेलों की list में आपको पिछड़े मिलेंगे गलित मिलेंगे, आदिवासी मिलेंगे गरीब मिलेगा, एक अमीर व्यक्ती आपको हिंदुस्तान की जेल में नहीं मिलेगा 16,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000 प्रिसेंट के हाथ में पूरा पूरा है एक बात मैंने नहीं कहीं इसमें गरीब जनरल कास के भी बिचारे लोग हैं उनको भी कुछ नहीं मिलता वो भी बैटे हुए देखते रहते हैं ठीक है तो हो क्या रहा है एक तरफ नरेंद्र मोदी जी बैटे हैं दूसरी तरफ अधान बैटा ए अब समझना चाहते हो और एंदुस्ताण में मैं समझना चाहते हो मैं समझाता ओं मैं बताता हूँ कौन आएगा उपर आजा वेटा आजा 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 उपर आजा अजिस्तान सरकार का पूरा का पूरा काम आपको एक मिनट में समझाने जा रहा हूँ आजा आजा उपर आजाओ शाबाज नाम क्या तुम्हारा रगुनाद यादव जी इदर आओ खड़े हो खड़े हो जाओ खड़े जाओ सामने ये देखो रगुनाद राज यादव जी है ये उबी सी हैं पिछले पिछले भर के हैं यादव जी अब देखिए यादव जी उदर देखिए रादव जी तो सबसे पहले उसको इधर दिखाओ, उदर दिखाओ, उदर दिखाओ, उदर दिखाओ, नीचे दिखाओ, यह जो मैंने अभी यह जाया, अम नरियत कर रहे हैं, उदर देखो, उदर देखो, उदर देखो, उदर देखो, ठाली वजाओ, फोन की लाइट चलाओ, यह मोदी देखो यह के आध्या लिए शुक्त है तई बहा है बही है कर दो यह को यह दो यह अप यह आप अदर को यह जिर में हाथ डालों यह जेव काट रहा है इसका नाम अदानी बहिया तीसरा आजा उपर अच्छा बहिया इसको एक डंडा दो इसको एक डंडा दो ये डंडा दो ये डंडा दो और ये डंडा दिया अच्छा डंडे को हाथ मठा ये आमे ये मोदी जी मोदी जी अधानी जी अमेचा जी यह CBI ED income tax यह उसका डंडा है अगर किसी ने पैसा चीना जा रहा है पेट्रोल से पैसा चीना जा रहा है बिना रोजगार नहीं दिया जा रहा है यह काम हो रहा है बाई और बेनो आपने हमारी मदद की गलत तो नहीं किया मैंने अगर कुछ गलत लगा आपको तो माफी मांगता हूँ मवस दिखाना चाह रहा था आपका बहुत बहुत धन्यवाद नमस्कार आजाये यहां बेढ़ बेढ़ जाए यहां बेढ़ जाए उदर देगो भाई बारत जोड़ो धन्यवाद भीया बहुत चल लगा आपसे मिलकर जै जोहर वो लेड़ेगा आपको भीया हाँ शाबश तो यह मैंने आपको दिखाया हिंदुस्तान का सिस्टम हिंदुस्तान के गरीब लोग पिछड़े लोग दलित लोग आदिवाद सी लोग माइनॉरिटी के लोग उनका जैब काटा जा रहा है जैब काटा जा रहा है अब देखो आकरी बाद आपसे कहना चाहता हूं यहां पर यह जो पुलीस वाले बैठे हैं सबसे पहले मैं आपका धन्यवाद करना चाहता हूं आपने आज धक्के खाए और जो आपको धक्के लगे उसके लिए माफी मांगता हूं मगार यह जो हैं पुलीस वाले बैया धकेलो मत भाई दम जाएंगे यह जो पुलीस वाले हैं यह पुलीस में जब जाते हैं तो यह देश सेवा करने के लिए जाते हैं सही यह देश सेवा करने के लिए जाते हैं ऐसे ही लाकों लोग सुबह उठके पांच बजे सुबह रनिंग करते हैं पुश अप करते हैं पुलाप करते हैं सेना में जाने के लिए जो इनके देश में इनके दिल में भावना है देश भक्ति की वोई भावना सेना में होती है वोई भावना लाकों युवास सुबह उठके रनिंग करते हैं आर्मी में जाने के लिए सही अब देखिए उनके साथ क्या किया गया अभी पेपर आउट भी बोलूँगा ये लाकों लोग सुबह उठते हैं सेना में जाने की कोशिश करते हैं अब नरेंद्र मोदी जी नई योजना लाएं हैं अगनी वीर अगनी वीर कहती है कि हिंदुस्तान में दो तरीके के शहीद होंगे एक होगा जेनरल रेगिलर आर्मी वाला अगर वो शहीद होगा उसे शहीद का दर्ज दर्जा मिलेगा और दूसरा होगा अगनी वीर अगर वो शहीद होगा उसे कोई शहीद का दर्ज नहीं मिलेगा उसको उसकी लाश को वापिस घर बेश दिया जाएगा उसे ना कोई उसके परिवार को ना कोई पेंशन मिलेगी ना कोई मदद मिलेगी और उसको शहीद का दर्जा नहीं मिलेगा बाई और बेनों ये शरम की बात है लाकों लोग हिंदुस्तान में आर्मी में जाकर देश सेवा करते थे उनको इज़त मिलती थी उनको पेंशन मिलती थी उनको कैंटीन मिलती थी और उनको शहीद का दर्जा मिलता था अब बीजेपी ने ये चीन लिया चार में से तीन युवाओं को वो वापिस भेजेंगे और आप देख लेना, लिख के ले लो, वो जो वापिस आएंगे न, वो सारे के सारे जो अगनी भी निकाले जाएंगे, वो सारे के सारे गरीब होंगे, उन में से एक अमीर बंदा नहीं निकाला जाएगा एक्जायम के बाद आप जानते हो, यह निया धंदा चला है, आप से एक्जायम कराते हैं, आप पढ़ाई करते हो, आप अपना पैसा निकाल के प्राइबेट कॉलेज उनिवर्सिटी में ट्यूशन सेंटर में डालते हो, उसके बाद सुबह उठते हो, एक्जायम करने जाते ह वहाँ पे एक्जाम में आपको किसी और का मॉबाइल फॉन दिखता है उस पे पूरा का पूरा क्वेस्चिन पेपर दिखाईजे दरता है यह पूर यह इसका लक्ष क्या है कि यह जो रोजगार मांग रहे हैं सरकारी जॉब मांग रहे हैं इनका टाइम जाय करो इनका बेफ़कुव बनाओ भाईय और बहनों यह काम सरकार ही करारी है यह पेपर लीग का ब्रास वाले लोग हैं, यह जो लोग हैं, इनको बरबात कर दिया, GST से, नोट बंदी से इनको खतम कर दिया, आज कल क्या हो रहा है, चाइना का माल यहां आ रहा है, यह मोबाइल फोन जो है, यह चाइना का है, यह चाइना का माल यहां आ रहा है, बड़े-बड़े यह देखो यह है made in China मैं चाहता हूँ इससे चाइना के युवाओं को फाइदा होता है और इससे अधानी जैसे अरब पतियों को फाइदा होता है चाइना का माल यहां बेचते हैं मैं चाहता हूँ सबसे पहले कि हिंदुस्तान के युवा इस फोन को हिंदुस्तान में बनाए और एक दिन ऐसा है प्रियंक का माइक पकड़ों एक दिन ऐसा है कि मैं यहां अलीगड़ाओं दससाल बार छे साल बार और इसके फोन की पिछे देखू लिखाओ मेडं अलीगड़ और पिर और पिर यहां आओं और यहां पर दस दस युवाओं को कहूं या बेटा इधर आओ को उपर आए मैं कहूं क्या करते हो भाईया हम मोबाइल टेल